तो आज जानेंगे कच्छुए से बाहर नहीं निकल सकते क्योंकि यह उनकी शरीर से जुड़ा हुआ होता है और शरीर के साथ ही बढ़ता है हॉक्स बिल नाम का एक समुद्री कच्छुआ सिर्फ ऐसे जिवों को खाता है जो कि जहरी ले होते है कुछ कच्छुए मासाहारी होते हैं तो कुछ शाकाहारी और कुछ सर्वाहारी भी होते हैं जो कि मास और पौधे कुछ भी खा सकते हैं कई बार कच्छों के बच्चे मासाहाली के रूप में जीवन शुरू करते हैं लेकिन बड़े होने के बाद पौधे खाना शुरू कर देते हैं समुद्री कच्छों का कवच सेंसिटिव होता है वो यहां से हर रगड और खरोज को मैसूस कर सकते हैं कच्छों के मूँ में दांत नहीं होते बनकि एक दीखी प्लेट की तरह हडडी का पट होता है जो भोजन चवाने में इनकी साहता करता है अगर कच्छों के दिमाग को इसके शरीर से अलग कर दिया जाए तो भी ये 6 महिने तक जीवित रह सकते हैं कच्छों के खोल याने शेल में 60 याने 60 हड़ियां होती हैं जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं कच्छों का खोल कठोर होने के कारण ये अन्य जानवरों और मनुश्यों की तरह सांस लेने के लिए अपनी छाती नहीं फूला सकते इसलिए कच्छों में मास पेशियों का एक विशेश समूल विक्सित होता है जो उन्हें सांस लेने में सहायता करता है कच्छों अंडों के सहारे नए बच्चे पैदा करते हैं मादा कच्छुए पहले मिट्टी खोलते हैं, फिर वहाँ एक बार में एक से तीस अंडे देते हैं, अंडों से बच्चे निकलने में 90 से 120 दिन लग जाते हैं नेक्स्ट है, कच्छुए लंबे समय तक अपने सांस रोक सकते हैं, यही कारण है कि वे अपने शेल के अंदर इतने लंबे समय तक रह लेते हैं तो गाईज, यह रहे कुछ इंटेस्टिंग पैक्ट जो की इलेटर थे कच्छुए से, जैसे हम टाटल कहते हैं, टो टोईज भी कहते हैं तो आए हूँ काईज, आप लोग कोई पसंद आया होगा, अगर मेरे वीडियो पसंद आए, तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं परदे वीडियो उसके लिए, तो आज के लिए बस इतनले गाईज, कल मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तो हसते रहे हैं, शकुराते रहे हैं, थैंक्यू गाईज